सर्दियों में जब लगे वाट्रोब को अपडेट है करना, तक बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्स्प्लोर है करना, बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान बात करेंगे अब यहां से सोयबीन की तो सोयबीन में हमने काफी शांदर बड़त आते वे पहले भी देखी है, अब भी देखने की सोयबीन की जो कीमते हैं उनमें लगातर बड़त देखने को मिल रही है, बात करें सबसे पहले यहां पे अगर हाजिर बजार की, तो हाजिर बजार में किसानों को पहले सोयबीन के बहुती मंदे दाम मिलते नजर आये थे तीन-तीन हजार रुपे कुइंटल तग नीचे सोयबीन विक्ती नजर आये थी फिर किसानों ने फैसल लिया तक कि अब वो और नुकसान नहीं सहेंगे और अपनी सोयबीन को स्टॉक करेंगे, होल्ड करेंगे तो किसानों का वो शुर रुपे कुइंटल से उपर ही देखने को मिल रही है, या फिर इसी के आसपास, सोयबीन की कीमतों में बड़ोतरी देखने को मिली है, पहले सोपा ने अपना उतपादन अनुमान जादा बताया था, सोपा ने भी कम किया है, लेकिन उतपादन अनुमान सोपा का सोयबीन का अभी भी ज़ादा ही है, overall देखा जाया तो, लेकिन जो विदेशी बजार हैं, विदेशी बजार में तेजी बन रही है, सोयबीन की कीमतों में, ब्राजील और अर्जेंटीना में, सोयबीन का उत्पादन इस बार कम रह सकता है, जिसकी वजासे पूरे दुनिया में, यानि की पूरे वैश्वीक सरपस, सोयबीन का जो उत्पादन है, कम रहने की उमीद जता ही जा रही है, जिसकी वजासे सोयबीन की जो सप्लाई है, वो टाइट रह सकती है, यानि की कम रह सकती है, और इसी की वज़ा से हम देख रहे हैं कि सोयबीन की जो कीमते हैं उनमें लगातार तेजी ही देखने को मिल रही है US सोयबीन वाइदा भी देख रहे हैं कि लगातार वो भी तेजी की ही हो रहे है 24 फरवरी को हमने US soybean का वैदा 1754 डॉलर तक जाते वे देखा था वहीं आज भी देख रहे हैं कि आज भी जो US soybean वादा है वो अभी भी 1650 डॉलर के उपर सस्टेन है 1700 तक तो नहीं जा पाया है अभी भी लेकिन 1650 डॉलर के उपर सस्टेन है लेकिन 1700 डॉलर के करीब जरूर ट्रेड करता नजर आ रहा है आपको बतातें कि US soybean आज 1694 डॉलर पर ट्रेड करता नजर आ रहा है शाम के कारोबारी सत्र में हफते के पहले कारोबारी दिन और US soybean के अंदर दो फीजदी की बड़त देखने को मिल रही है फिर से आगया है कोरोना घर पर रहने में ही है सब की भलाई अब आपको मेडिकल स्टोर पर लंबी लाइन में नहीं लगना बिग ब्लिस लेकर आएगा 10 मिनट में आपके घर पर दवाई बिग ब्लिस खुशियों की अपनी दुकान